नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं pedagogy की क्लास रहेगी, लाइव क्लास है और pedagogy की लाइव क्लास में हम पार्ट नंबर आपका ये थर्टीन करने वाले हैं और मूल्यांकन का चैप्टर आपका चल रहा है, रिवैल्यूएशन का आपका चैप्टर चल रहा है और इस चैप्टर से आज की क्लास में हम दोस्तों टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे। इसके पहले ट्वेल्व पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका इस लाइव क्लास के बाद आई बटन पे यहाँ पे लिंक आपको ऑलरेडी मिल जाएगा। बाकी सभी क्लासेज फ्री ऑफ कॉस्ट चलती हैं, आप सभी लोग जानते हैं। और इस क्लास में ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे, ट्वेंटी में आपका फीडबैक क्या है, आपका स्कोर क्या है, ये भी आपको कमेंट बॉक्स में अवश्य करना है। लाइव चैट के माध्यम से आपके तीसरे पार्ट में आपका लाइव चैट का ऑप्शन होगा, तीसरे में ऊपर दिख रहा होगा, लाइव चैट में जाइए, ऑप्शन को क्लिक कीजिए, अपना कमेंट बॉक्स में आंसर प्रत्येक पार्ट का, प्रत्येक क्वेश्चन का आपको फीडबैक करना है। आज की क्लास का पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है, पार्ट नंबर थर्टीन का, जो पिछले क्लास का मॉक क्वेश्चन था कि निम्न में से शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र नहीं है। खेलों का प्रशिक्षण, मापन तथा मूल्यांकन, सीखने की प्रक्रिया या पाठ्यक्रम का निर्माण। सभी लोग कमेंट कीजिए। देखिए इनमें से जो शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र कहलाता है वह कौन सा होगा, ये जानना बहुत जरूरी है। तो मापन तथा मूल्यांकन, सीखने की प्रक्रिया, पाठ्यक्रम का निर्माण, ये तीनों शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र है, लेकिन खेलों का प्रशिक्षण यह शैक्षिक मनोविज्ञान का क्षेत्र नहीं है, इसलिए यही तो पूछा जा रहा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस पहला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद है आपका दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्रश्नों का मूल्यांकन करते समय वस्तुनिष्ठा बनाए रखना कठिन है? निबंधात्मक प्रश्न, बहुविकल्पात्मक प्रश्न, मिलाने वाले प्रश्न या रिक्त स्थान के पूर्व प्रकार के प्रश्न। तो इनमें से जिस प्रकार के प्रश्नों का मूल्यांकन करते समय वस्तुनिष्ठता बनाए रखना कठिन होता है वह हमारा कौन सा कहला जाता है? निबंधात्मक प्रश्न। जी हाँ, क्योंकि निबंधात्मक प्रश्न काफी बड़े होते हैं और ये निबंधात्मक प्रश्नों को मूल्यांकन करते समय वस्तुनिष्ठता बनाए रखना थोड़ा कठिन होता है। बाकी आपके जो बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं, मिलाने वाले प्रश्न, रिक्त स्थान वाले प्रश्न होते हैं, एक शब्द वाले, एक वाक्य, एक शब्द वाले होते हैं, इन, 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 इन तीनों प्रकार के प्रश्नों का मूल्यांकन करते समय वस्तुनिष्ठा बनाए रखना सरल होता है। लेकिन निबंधात्मक प्रश्न होंगे तो इसमें वस्तुनिष्ठा अगर बनाए रखना तो ये बहुत ही कठिन कार्य हो जाता है। और आप सभी लोग भली भांति जानते हैं, आप सभी लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, निर्देशन एवं अधिगम के बीच समानता होती है। जी हाँ दोस्तों, निर्देशन और अधिगम के बीच समानता होती है। दोनों छात्र केंद्रित, दोनों विषय वस्तु केंद्रित, दोनों पृष्ठ पोषण एवं पाठ्य विश्लेषण पर बल देते हैं या उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों निर्देशन एवं अधिगम के बीच जो हमारी समानता पाई जाती है वह कौन सी कहला जाती है? वह हमारी दोनों छात्र केंद्रित होती है। निर्देशन और अधिगम दोनों बीच समानता क्या है? निर्देशन भी छात्र केंद्रित होता है और अधिगम भी आपका छात्र केंद्रित होता है, तो दोनों में समानता या उभयनिष्ठ कह सकते हैं, तो छात्र केंद्रित पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, अन्वेषण का प्रणाली उपागम कौन सा होता है? शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित, कक्षा कक्ष केंद्रित या समस्या केंद्रित? तो आप सभी लोग जानते हैं अन्वेषण का प्रणाली जो उपागम होता है, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, अन्वेषण का प्रणाली उपागम जो हो जाता है वह हमारा कौन सा हो जाता है? तो आपका यह हो जाता है समस्या केंद्रित। जी हाँ, अनुदेशन का प्रणाली उपागम समस्या केंद्रित, option number D is the right answer हो जाता है। कोई भी डाउट हो बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, देखिए निर्देशन दिया जाना चाहिए समस्या होने पर, विद्यालयी जीवन में, विषय चयन के समय या आजीवन देना जाना चाहिए। तो हम सभी लोग जान जा, जान जाते हैं, समझ जाते हैं कि निर्देशन जो दिया जाना चाहिए या दिया जाता है वह किसके अकॉर्डिंग बात करें, वह आपका निर्देशन जो है आजीवन होता है। जब तक हमारा जीवन है निर्देशन बना रहता है, निर्देशन हम देते रहते हैं। तो निर्देशन दिया जाना चाहिए, आजीवन निर्देशन जो है दिया जाना चाहिए। इसके बाद आप, आपका अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है? पाठ्य पुस्तक, कार्य पुस्तक, स्व अनुदेशन पुस्तिका या संसाधन इकाई, संसाधन यूनिट की बात करेंगे। तो दोस्तों निम्नलिखित में से जिस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है वह हमारी कौन सी कहला जाती है? वह कहला जाती है संसाधन यूनिट, संसाधन इकाई। जिस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है वह संसाधन इकाई। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। एक एक कमेंट का फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। और एग्जाम को फतेह करना है तो आपका कमेंट यहाँ पे फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। अपने स्कोर को बेटर करना है तो आपका कमेंट यहाँ पे अवश्य आना चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। दोस्तों अगला प्रश्न है, विद्यार्थी, शिक्षार्थी, बालक बालिका और शिक्षक के बीच एक संवादात्मक प्रक्रिया जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है वह मूल्यांकन है, आकलन है, दोनों हैं या उपर्युक्त में से कोई नहीं। देखिए विद्यार्थी और शिक्षक के बीच, बालक बालिका और आपके अध्यापक अध्यापिका के बीच एक संवादात्मक प्रक्रिया होती है जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है और वह आपके संवेदात्मक जो प्रक्रिया कहलाती है वह कौन सी कहला जाती है? वह कहला जाती है मूल्यांकन और आकलन दोनों। जी हाँ दोस्तों, विद्यार्थी और शिक्षक के बीच एक संवादात्मक प्रक्रिया जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है, मूल्यांकन भी लाता है और आकलन भी लाता है। इसलिए जो सी ऑप्शन दिया गया दोनों, इसलिए हमारा सी वाला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है, सभी अच्छे तरीके से ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, फीडबैक कीजिएगा, कमेंट में आंसर आप लोगों को अवश्य करना है। दोस्तों अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है? ग्रेड एवं अंकों के लिए आवश्यक होता है, पृथक्करण और श्रेणीकरण के उद्देश्य को प्रोत्साहन देने के लिए, जाँच परीक्षण के लिए या प्रेरणा के लिए आवश्यक होता है। तो हम सभी लोग जानते हैं अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है। अगर जानते हैं तो आपका कमेंट अवश्य आएगा, नहीं जानते हैं तो आपको और ज़्यादा कमेंट आएगा। अब देखते हैं जानने वाले ज़्यादा हैं या कम जानने वाले हैं। तो अधिगम में आकलन किस लिए आवश्यक होता है?
सभी कमेंट कीजिएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं अधिगम में आकलन जो होता है वो प्रेरणा के लिए होता है। आपने कितना सीखा है वह आकलन किस लिए आवश्यक होता है? आपने कितना सीखा है, आपने उसके अंदर प्रेरणा क्या है, आपके अंदर मोटिवेशन क्या है उस चीज़ को सीखने के लिए, उस चीज़ पर आपका कितना लगाव है। प्रेरणा मतलब एक मोटिवेशन होता है, उत्सुकता होती है। तो अधिगम में आकलन के लिए आवश्यक है प्रेरणा के लिए। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, अधिगम का शिक्षा में योगदान है व्यवहार परिवर्तन में, नवीन अनुभव प्राप्त करने में, समायोजन में या उपर्युक्त सभी की बात करेंगे। दोस्तों अधिगम का शिक्षा में जो योगदान हो जाता है वह हमारा कौन सा हो जाता है? वह हो जाता है व्यवहार परिवर्तन में भी होता है, नवीन अनुभव प्राप्त करने में भी होता है और समायोजन भी होता है, अर्थात उपयुक्त सभी। अधिगम का शिक्षा में योगदान क्या होता है? अधिगम के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन होता है, अधिगम के द्वारा नवीन अनुभव प्राप्त होता है, अधिगम के द्वारा शिक्षा में संयोजन होता है, अर्थात ये सभी आपके शिक्षा में योगदान देते हैं अधिगम। तो अधिगम का शिक्षा में योगदान इन तीनों रूपों में होता है, तीनों प्रकारों में होता है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थियों की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए शालाओं विद्यालयों में उपयोग में आने वाली जो विधियां कौन सी होती हैं? किसके लिए? विद्यार्थी बालक बालिका की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए। तो शालाओं में उपयोग आने वाली विधियां आपकी परिणात्मक एवं निरीक्षण विधि है, परिणात्मक एवं गुणात्मक विधि है, गुणात्मक एवं साक्षात्कार विधि है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बालक बालिका विद्यार्थियों की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए शालाओं विद्यालयों में उपयोग में आने वाली जो विधियां कहला जाती हैं वह विधियां आपकी कौन सी हो जाती हैं? तो विधियां हमारी कहलाती हैं परिणात्मक एवं गुणात्मक विधि की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर बी की बात करेंगे। आई होप आप समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न। अगला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है, सभी अच्छे तरीके से समझिएगा, फीडबैक कीजिएगा। दोस्तों कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने में एक बच्चे की असफलता हमें इस विश्वास की तरफ ले जाती है कि आकलन वस्तुनिष्ठ है तथा असफलताओं को स्पष्ट रूप से पहचानने के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। बच्चे कुछ निश्चित क्षमताओं एवं कमियों के साथ पैदा होते हैं। पाठ्यक्रम, शिक्षण पद्धति तथा आकलन प्रक्रियाओं पर विचार करने की आवश्यकता है। तो कक्षा परीक्षणों में अच्छा प्रदर्शन करने के लिए एक बच्चे जो है या एक बच्चे की असफलता में इस विश्वास की तरफ ले जाती है कि कि हमें यह बताता है कि पाठ्यक्रम, शिक्षण पद्धति तथा आकलन प्रक्रियाओं पर विचार करने की आवश्यकता है, क्योंकि असफलता की बात कर रहे हैं इसलिए विचार बहुत जरूरी है। According to questions C option हमारा सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि एक उच्च प्राथमिक विद्यालय के संरचनात्मक कक्षा कक्ष में अपने स्वयं के आकलन में विद्यार्थियों की भूमिका में निम्न में से क्या देखा जाएगा?
सभी कमेंट कीजिए। तो एक उच्च प्राथमिक विद्यालय, किसकी? उच्च प्राथमिक विद्यालय के संरचनात्मक कक्षा कक्ष में अपने स्वयं के आकलन में विद्यार्थियों की भूमिका में से क्या देखा जाएगा? सभी कमेंट कीजिएगा। ये क्या देखा जाएगा? विद्यार्थी बालक बालिका अध्यापक के साथ आकलन के लिए योजना बनाएंगे। डी ऑप्शन होगा। प्रश्न क्या कह रहा है? एक उच्च प्राथमिक विद्यालय के संरचनात्मक कक्षा कक्ष में अपने स्वयं के आकलन में विद्यार्थियों की भूमिका में से क्या देखा जाएगा? तो वह देखा जाएगा विद्यार्थी अध्यापक के साथ आकलन के लिए योजना बनाएंगे। कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सिरों पर यह सम्मान है। जायसवाल सर अभिनंदन स्वागत करते हैं। दोस्तों, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किस लिए आवश्यक होता है? शिक्षण के साथ परीक्षण का तालमेल बैठाने के लिए, यह समझने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है, दर्ज किया जाता है व सुधार किया जाता है। इसके साथ साथ शिक्षा बोर्ड की जवाबदेही कम करने के लिए, इसके साथ साथ जल्दी जल्दी की जाने वाली गलतियों की तुलना में कम अंतराल पर की जाने वाली गलतियों को सुधारने की बात करेंगे। तो हम सभी लोग जानते हैं, आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। दोस्तों, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन जिसलिए आवश्यक होता है वह हम सभी लोग जानते हैं। वह इसलिए यह समझने के लिए कि अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है, दर्ज किया जाता है वह सुधार किया जाता है। इसलिए सतत व्यापक मूल्यांकन के लिए आवश्यक है। इसलिए है अधिगम का किस प्रकार अवलोकन किया जाता है, दर्ज किया जाता है और सुधार किया जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कथन क्या दिया गया है? मूल्यांकन प्रक्रिया में क्रमबद्धता का विशेष महत्व होता है। मूल्यांकन प्रक्रिया में विश्वसनीयता नहीं आनी चाहिए। व्यापकता मूल्यांकन प्रक्रिया की विशेषता नहीं है। इनमें से कौन सा कथन सही दिया गया है? अब दो नहीं वाले हैं और एक हाँ वाला है। अगर हाँ नहीं है नजरिए से देखा जाए तो हम सभी लोग जानते हैं मूल्यांकन प्रक्रिया में क्रमबद्धता का विशेष महत्व होता है। क्रमबद्धता बहुत जरूरी है और मूल्यांकन प्रक्रिया में विश्वास विश्वसनीयता नहीं आनी चाहिए। अगर विश्वास आ गया तो फिर मूल्यांकन का उस पर महत्व नहीं बढ़ पाएगा। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस ए और बी दोनों माने गए हैं, लेकिन आपके अकॉर्डिंग क्या है, आप लोगों भी अपने लॉजिकल पॉइंट से, अपने लॉजिकल माइंड से एक लॉजिकल कमेंट अवश्य कीजिएगा। हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। दोस्तों, सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द खाली स्थान के अलावा निम्नलिखित के द्वारा समर्पित किया जाता है। तो सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द जो है खाली स्थान जेपी गिलफोर्ड के बुद्धि संरचना के सिद्धांत के अलावा इन सभी का समर्पित किया जाता है। किसके लिए? एल एल थर्स्टन का प्राथमिक मानसिक योग्यता का सिद्धांत, बहुबुद्धि का सिद्धांत और सूचना प्रक्रमण का सिद्धांत। ये तीनों सिद्धांत जो है आपके सतत और व्यापक मूल्यांकन की योजना में व्यापक शब्द है, लेकिन किसके अलावा? जेपी गिलफोर्ड के बुद्धि संरचना के सिद्धांत के अलावा। इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा।
और अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, सभी लोग यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। अगला जो प्रश्न कह रहा है कि मूल्यांकन का क्षेत्र है। देखिए मूल्यांकन का क्षेत्र सीमित है, संकुचित है, असीमित है या व्यापक है। तो हम सभी लोग जानते हैं मूल्यांकन का क्षेत्र जो होता है, रिवैल्यूएशन का जो एरिया होता है वह क्या किस प्रकार का होता है, वह एक सीमित होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि मूल्यांकन को मापन की विधि है, परिमाणात्मक, गुणात्मक, दोनों या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिए। देखिए मूल्यांकन को मापने की जो विधि कहला जाती है वह हमारी विधि कहला जाती है, आपके परिमाणात्मक विधि भी होती है और गुणात्मक विधि भी होती है। तो ये दोनों विधियां होती हैं मूल्यांकन के मापन की विधि, परिमाणात्मक, गुणात्मक, ये दोनों विधियां हो जाएंगी। अगला मूल्यांकन प्रत्यय है, संकीर्ण है, विस्तृत है, अति संकुचित है या व्यापक है। तो हम सभी लोग जानते हैं, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, मूल्यांकन जो है किस प्रकार का विस्तृत है। मूल्यांकन का प्रत्यय विस्तृत है। यहाँ पे क्या पूछा गया है, मूल्यांकन का प्रत्यय पूछा गया है, इसलिए मूल्यांकन का प्रत्यय आपका विस्तृत हो जाता है क्योंकि प्रत्यय की बात करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, मापन किन्हीं स्वीकृत नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है, यह विचार किसका है, स्टेटमेंट किसका है। तो मापन किन्हीं स्वीकृत नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है, यह जो विचार हो जाता है आपके स्टीवेंसन का विचार हो जाता है। और इसके बाद अगला प्रश्न है, इसके बाद मॉक क्वेश्चन रहेगा। मूल्यांकन वह क्रमिक प्रक्रिया है जो संपूर्ण शिक्षा प्रणाली का एक अंग है, जो शिक्षा के उद्देश्यों से घनिष्ठ रूप से संबंधित है, यह कथन किसका है। तो मूल्यांकन वह कृत्रिम प्रक्रिया है कि संपूर्ण शिक्षा प्रणाली का एक अंग है जो शिक्षा के उद्देश्यों से घनिष्ठ रूप से संबंधित होती है, यह जो कथन हो जाता है, स्टेटमेंट हो जाता है आपके कोठारी आयोग का हो जाता है। सभी समझ गए। आइए जान लेते हैं आज की क्लास का मॉक क्वेश्चन क्या है। मापन नियमानुसार वस्तुओं या घटनाओं को संख्या प्रदान करना है। मापन क्या है, नियमानुसार वस्तुओं या घटनाओं को संख्या प्रदान करना है। यह विचार गुड का है, डीवी का है, नन का है या कार्लिंगर का है। सभी कमेंट करके बताइएगा, फीडबैक करके बताइएगा। और आप मॉक क्वेश्चन का साथ साथ ये आपका सभी के लिए मॉक क्वेश्चन है, इसका भी कमेंट करके फीडबैक करके बताना है। इसके साथ साथ टॉप ट्वेंटी में आपने इस पार्ट में कितना स्कोर प्राप्त किया, फीडबैक कितना किया, सभी को कमेंट करना है। बाकी सभी क्लासेस चल रही हैं, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लेलिस्ट चेक कीजिए, प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना दिया गया है। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम।